नमस्कार, मैं हूं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. नियोजित शिक्षकों को राजकर्मी बनने की हलचल फिर से शुरू हो रही है। राजकर्मी के लिए sakshamta Pariksha तो देनी ही होगी। आज के इस वीडियो में गणित के अध्याय वास्तविक संख्या से पूछे जाने वाले बस्तुनिष्ट प्रश्नों का संग्रह है। इसमें हम लोग एक्सप्लेन के साथ प्रश्नों को हल करते हुए चलेंगे। कुल प्रश्नों की संख्या 25 रखी गई है। इसके पहले प्रश्न की शुरुआत करने के पहले आपको याद करा दूं, यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो परीक्षा की तैयारी के लिए चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो पसंद आने पे वीडियो लाइक करना ना भूलेंगे। हम लोग पहले प्रश्न की शुरुआत कर लें। वास्तविक संख्याएं का है जिसकी चर्चा Real number से आए हुए जो भी objective प्रश्न है जो समान रूप से परीक्षा में पूछे जाते हैं उसी का यहाँ पे संग्रह है, उसी पे यहाँ पे उसका कलेक्शन किया गया है। पहला प्रश्न है, यदि P और Q दो अभाज्य संख्याएं हैं तो उसका मोसो यानी कि महत्तम समापवर्तक क्या होगा। एचसीएफ निकालना है। तो यहाँ पे हम लोग समझें कि P और Q दो अभाज्य संख्या हैं, तो P बराबर एक अभाज्य संख्या मान लेते हैं, यानी कि जिसमें भाग ना लगे, तो पाँच ले लेते हैं। उसके बाद दूसरी Q एक संख्या है, यह भी अभाज्य संख्या है, तो इसे सात ले लेते हैं। तो पाँच और सात का यदि आप मोसो निकालेंगे तो एक बार यह खाएगा, दो यहाँ पे शेष हो गया, फिर पाँच, दो दूनी चार, फिर एक होगा, पुनः यहाँ पे दो आएगा, फिर यह पूरा पूरी खा जाएगा। तो यानी इसका मोसो कितना हो गया, मोसो बराबर वन हुआ। आपका राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए ही होगा। इसके बाद अगला प्रश्न दूसरा नंबर है, निम्नलिखित में कौन यौगिक संख्या है, यानी कि निम्नलिखित में कौन यौगिक संख्या है। यौगिक कहने का अर्थ हो गया कि वैसी संख्याएं जो भाज्य हो, अभाज्य ना हो, वह यौगिक संख्या कहलाती है। तो इसमें चार ऑप्शन में अब सेलेक्ट कर लीजिए। ग्यारह अभाज्य संख्या है तो यह तो यौगिक होगी ही नहीं। उसके बाद इकतीस भी अभाज्य संख्या है, इकतालीस भी अभाज्य संख्या है। आपका इक्कीस यानी कि सात गुना तीन करेंगे, सात या इक्कीस हो जाता है, यानी सात से इक्कीस में भाग लगता है या तो फिर तीन से इक्कीस में भाग लग जाएगा। तो इस स्थिति में यौगिक संख्या इक्कीस हो जाएगी और ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है तीसरा नंबर, चौंसठ के अभाज्य गुणनखंड में दो का घातांक कितना है? तो चौंसठ दी हुई है संख्या, इसका आभास गुणनखंड करेंगे तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ हो गया। तो कितना दो आया है? दो पर पावर कितना होगा? एक दो तीन चार पाँच छः, तो दो पर पावर छः। तो पूछा गया है कि चौंसठ के आभास गुणन खंड में दो का घातांक, तो दो का घातांक छः है, स्पष्ट है, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। इसके बाद हम लोग अगला प्रश्न चलें चौथा नंबर में, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सह अभाज्य है? तो सह अभाज्य कहने का अर्थ हो गया कि वैसी दो संख्याएँ जिसका मोसो हमेशा एक होना चाहिए। तो इसमें आप निकाल लेंगे चौदह और पैंतीस का मोसो एक नहीं होगा, आपका यही पे जो ऑप्शन नंबर बी है यही होगा राइट। अठारह और पच्चीस का मोसो आप निकालेंगे, तो चलिए इसको निकाल के हम लोग समझते हैं। अठारह और पच्चीस, तो एक बार खाएगा अठारह हो गया, पच्चीस में से अठारह जाएगा तो यह हो जाएगा सात, फिर हो गया अठारह, सात दूनी चौदह, फिर चार होगा, फिर सात आ जाएगा यहाँ पे, एक बार खाएगा तीन, यानी इस प्रकार से आप निकाल लेंगे तो इसका मोसो आपका एक ही प्राप्त होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। ज़्यादा समय इसमें नहीं किल करेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। पांचवा नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत है? तो दशमलव प्रसार दो प्रकार का होता है, एक शांत और एक अशांत। तो शांत में यदि आपका पी बटे यानी अंश पी हो और दो पर पावर एम गुना पाँच पर पावर एम के रूप का हो, तो इस अवस्था में वह संख्याएँ वह भिन्न शांत होती है, अन्यथा अशांत हो जाती है। तो आप इसको देखेंगे ऑप्शन नंबर यह जो पंद्रह बटे सोलह सौ है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यही आपका शांत होगा। क्यों होगा इसको आप देख लेंगे, पंद्रह बटे सोलह सौ है, इसको कटा करके आप जब छोटा रूप लाएंगे तो यह दो पर नीचे वाला में दो पर पावर एम यानी दो पर पावर कुछ होगा और पाँच पर पावर भी कुछ आएगा, और इस अवस्था में ऐसी स्थिति में आने पे यह शांत प्रसार हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद अगला प्रश्न है छठा नंबर, जीरो दशमलव ज़ीरो दशमलव एक शून्य पाँच का पी बटे दो पर पावर एन गुना पाँच पर पावर एम के रूप में होगा, यानी इसे लिखने के लिए कह रहा है। तो ज़ीरो दशमलव एक शून्य पाँच इसे आप पॉइंट में हटाएंगे, भिन्न में लाएंगे तो पॉइंट का एक हो गया, एक दो तीन, और इसे पाँच से कटाइए, इक्कीस पंचे एक सौ पाँच, और यह होगा दो सौ, यानी इक्कीस बटे दो सौ हुआ। अब इक्कीस बटे दो सौ इसको आप लिखेंगे इक्कीस बटे, और इसका आप दो सौ का लिखेंगे तो दो दूनी चार दूनी आठ, इसके बाद पाँच गुना पाँच कर देते हैं, पचे पच्चीस अठे दो सौ हो गया, तो दो पर पावर कितना हो गया तीन, यानी फिर से इसको लिखें इक्कीस बटे दो पर पावर तीन गुना डबल पाँच था तो पाँच पर पावर दो, तो इस वजह से आपका राइट आंसर यहाँ पे बी दिख रहा है। इसके बाद सातवां नंबर प्रश्न में हम लोग आ चुके हैं। अधिभाग एल्गोरिदम ए बराबर बी क्यू प्लस आर दिया हुआ है, इसमें सभी का वैल्यू दिया हुआ है। देखिए ए का सैंतीस है, आप सैंतीस रख दीजिए यहाँ पर, सैंतीस है ये। बी बराबर चार है और क्यू का मान निकालना है, क्यू छोड़ देंगे, आर का वैल्यू वन है। तो सैंतीस में से इसको हल कर लीजिए, तो सैंतीस यह प्लस है, इधर आएगा छत्तीस हो जाएगा, और चार क्यू के साथ गुना है, भाग लग जाएगा, तो चार नमा छत्तीस यानी कि क्यू का वैल्यू नाइन होता है। तो ऑप्शन कहाँ पे नाइन है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। वास्तविक संख्या में इसी प्रकार के छोटे-छोटे प्रश्न पूछे जाते हैं, सिर्फ एक बार प्रैक्टिस आप कर लेंगे तो आसानी से, यानी कोई भी प्रश्न आप अंदाज से नहीं लगाएंगे गणित का, इसे निश्चित रूप से हल करके ही आपको बनाना है। आठवां नंबर प्रश्न है, यदि P एक धनात्मक पूर्णांक है तो धनात्मक समपूर्णांक का रूप होगा। तो P एक धनात्मक पूर्णांक है, इसको हम लोग यहाँ पे समझें। P कह रहा है धनात्मक पूर्णांक है, तो धनात्मक पूर्णांक है, एक भी ले सकते हैं। तो सम पूर्णांक का तो निश्चित रूप से इसमें दो से गुना होगा, तो दो गुना वन करेंगे तो दो होगा, नहीं सम संख्या हो गई, तो दो गुना वन मीन्स हो गया P, तो टू पी, तो इसका option two P option number A होगा सही। इसके बाद नौ नंबर प्रश्न है, महत्तम समापवर्तक पी क्यू गुना लघुत्तम समावर्तक पी क्यू बराबर होगा। तो महत्तम समावर्तक पी क्यू यानी महत्तम समावर्तक पी क्यू का निकालेंगे, यानी कोई संख्या एक ले लेनी है। सपोज कीजिए पी क्यू का महत्तम समावर्तक, पी एक संख्या ले लिए वन और क्यू ले लिए टू, तो पी और क्यू का यदि आप मोशो निकालेंगे तो मोशो आपका हो गया दो एक एक और दो का मोसो निकाल लेंगे तो एक हो जाएगा मोसो। इसके बाद एक और दो का फिर लोसो निकालेंगे तो दो होगा। अब P और Q का गुना कीजिए तो P और Q का गुना करेंगे तो एक गुना दो करेंगे तो दो, और फिर इसी प्रकार से मोसो और लोसो करेंगे तो एक गुना दो दो, अर्थात क्या हो गया, P और Q का गुणनफल, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। दसवां नंबर प्रश्न है, प्रत्येक परिमेय संख्या होती है, यानी प्रत्येक परिमेय संख्या क्या होती है यह पूछी गई है। एक प्राकृत संख्या, एक पूर्ण संख्या, एक पूर्णांक संख्या, एक वास्तविक संख्या। तो यह एक वास्तविक संख्या होती है, यानी प्रत्येक परिमेय संख्या वास्तविक संख्या कहलाती है। वास्तविक संख्या का परिभाषा भी बताता है कि परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या के समूह को वास्तविक संख्या कही जाती है। तो परिमेय संख्या पूछी गई है तो यह एक वास्तविक संख्या यानी कि Real number हो जाएगी। ग्यारह नंबर में हम लोग आ चुके हैं प्रश्न में, बाईस बटे सात है तो बाईस बटे सात क्या है? बाईस बटे सात निश्चित रूप से यह परिमेय संख्या है, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला प्रश्न बारह नंबर, दो लगातार संख्याओं का मोसो, तो दो लगातार संख्याओं का, जैसे दो और तीन ले लिए तो इसका मोसो निकालेंगे तो निकाल करके देखिए, एक फिर दो हो गया, दो से पूरा पूरा यह कट गया तो मोसो तो यही एक हो गया आपका। तो ऑप्शन यहाँ पे देख लेते हैं कौन सा होगा, ऑप्शन डी नंबर होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है तेरह नंबर, आठ पर पावर शून्य है, यानी कि आठ पर पावर शून्य है गुना दो पर पावर शून्य है, इसका वैल्यू क्या होगा? तो किसी भी संख्या पर यदि पावर शून्य हो तो उसका मान हमेशा एक होता है, तो इसका भी एक और इसका भी एक, दोनों का गुणनफल एक हो गया, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न है चौदह नंबर, निम्नलिखित में कौन, निम्नलिखित में से कौन अपरिमेय नहीं है? तो पाई तो अपरिमेय संख्या है, यह क्लियर है, पाई अपरिमेय संख्या है। रूट सेवन, रूट लगा हुआ है, वर्गमूल लगा हुआ है, वर्ग, वर्गमूल के वजह से यह भी अपरिमेय संख्या हुई, रूट सेवन यह भी अपरिमेय संख्या हुई। तो निश्चित रूप से यदि ऑप्शन नंबर डी का यदि आप हल करेंगे तो यह परिमेय संख्या निकल करके आएगी, यानी कि यह अपरिमेय संख्या नहीं होगी, तो आपका डी होगा आंसर। अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, यदि ए बराबर इतना है और बी बराबर इतना है तो इसका लोसो पूछा जा रहा है, लोसो कितना होगा? तो सबसे अधिकतम घात वाला लेंगे, ए में दो पर पावर तीन हो गया, नहीं यहाँ पे दो पर पावर चार है, चार लेना पड़ेगा, दो में अधिकतम घात चार है। इसके बाद तीन ले लेते हैं, फिर पाँच लेंगे और इसमें एक सात छूटा हुआ है, इसका गुणनफल करेंगे तो जो गुणनफल होकर के आ जाए वही आपका आंसर हो जाएगा। और आप गुना करेंगे तो 1680 आपको यानी कि 1680 प्राप्त होगा। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है 16 नंबर, संख्या दो दशमलव एक तीन डॉट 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 एक दशमलव तीन एक दशमलव तीन एक दशमलव, इसको फिर से देख लें, पढ़ लें प्रश्न को। संख्या यह दी हुई है दो दशमलव एक तीन एक एक तीन एक एक तीन, इस प्रकार से डॉट डॉट है, तो क्या होगी यह? ऑप्शन के अनुसार से हम लोग को छांटना है, पूर्णांक संख्या होगी या तो फिर परिमेय संख्या, वो परिमेय संख्या, इनमें से कोई नहीं। तो इस अवस्था में, ऐसी स्थिति, ऐसी सिचुएशन में यह हमेशा वो परिमेय संख्या होती है। ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला प्रश्न है सत्रह नंबर, पाई बटे थ्री है। हम लोग जान रहे हैं कि पाई एक अपरिमेय संख्या है, तो इसमें तीन से भाग दिया गया है, तो निश्चित रूप से यह भी अपरिमेय संख्या होगी। ऑप्शन नंबर बी होगा सही। इसके बाद अठारह नंबर प्रश्न है, एक अशून्य परिमेय संख्या, एक अशून्य परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या का गुणनफल क्या होगा? हमेशा परिमेय संख्या, हमेशा अपरिमेय संख्या, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हमेशा अपरिमेय संख्या होगी। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर, सबसे छोटी भाज्य संख्या, यानी सबसे छोटी भाज्य संख्या, तो सबसे छोटी भाज्य संख्या, चलिए हम लोग कुछ छोटी भाज, सबसे छोटी भाज्य संख्या, छोटी भाज्य संख्या में चार ले लेते हैं, और सबसे छोटी अभाज्य संख्या इसमें दो ले लेते हैं, का मोसो ज्ञात करना है, तो इसका मोसो आप ज्ञात करेंगे तो दो प्राप्त हो गया, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद बीस नंबर प्रश्न है, दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्या हो सकती है? तो दो परिमेय संख्या हम ले लिए दो और आठ, सपोज कीजिए यही ले लिए संख्या, तो इसमें कितनी परिमेय, तो इसके अंदर में बहुत सारी बहुत सारी परिमेय संख्या होगी, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, अनंत हो जाएगा।
अगला प्रश्न है इक्कीस नंबर, सेवन प्लस यानी seven plus three root two कौन सी संख्या है? जो ही आप रूट देख लीजिए तो इसको वो परिमेय संख्या में टिक लगा दीजिए, ऑप्शन नंबर बी होगा। इसके बाद अगला प्रश्न बाईस नंबर में हम लोग चलें, इतना तथा इतना का यानी इतना और इतना का मोसो ज्ञात करना है। तो मोसो इसका ज्ञात करने का प्रोसेस है, दोनों में उभयनिष्ठ देखिए दोनों में क्या मिल रहा है। तो इसमें छः लेंगे और एक्स स्क्वायर और एक्स में सबसे छोटा घात एक्स लेंगे, वाई और वाई में फिर वाई आ जाएगा तो सिक्स एक्स वाई होगा। अब ऑप्शन नंबर डी सही होगा। इसके बाद तेईस नंबर प्रश्न है चौंसठ के वर्गमूल, तो चौंसठ का आप वर्गमूल निकालेंगे तो आठ होगा। फिर चौंसठ के घनमूल और चौंसठ का यदि आप घनमूल निकालेंगे तो इसका चार होगा, चार चौक सोलह चौके चौंसठ, भाग देने पर तो आठ बटे चार करते हैं तो चार दूनी आठ, दो प्राप्त होता है। तो ऑप्शन नंबर कहाँ पे दो है उसको देख लें, ए में चौंसठ है, बी नंबर ऑप्शन आपका सही है, यह हो गया। अगला प्रश्न है चौबीस नंबर, रूट टेन और रूट पंद्रह यानी गुना करना है दोनों को, तो आप पाँच दूनी दस ये रूट हो गया और इस रूट को भी पंद्रह को भी अंदर कर लेते हैं तो पाँच तिया पंद्रह यह रूट में है तो डबल में से एक बाहर आपका आ गया और अंदर में बच गया तीन दूनी छः यानी five root six, option number A होगा सही। और अंतिम प्रश्न है पच्चीस नंबर, संख्या रेखा पर प्रत्येक बिंदु प्रदर्शित करे, प्रदर्शित करता है, एक वास्तविक संख्या, एक प्राकृतिक संख्या, एक परिमेय संख्या, एक अपरिमेय संख्या। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? यानी संख्या रेखा यदि आप बनाएंगे, यहाँ जीरो से प्रारंभ होगा और यहाँ वन टू प्लस में होगा और इधर माइनस में चलता है, माइनस वन माइनस टू, तो हमेशा यह एक वास्तविक संख्या को प्रदर्शित करता है, ऑप्शन ए सही होगा। तो इस प्रकार से इस वीडियो के माध्यम से हम लोग कुल 25 प्रश्नों का अध्ययन किए विश्लेषण के साथ, जहाँ तक संभव हुआ हम लोग उसको विश्लेषित करते हुए सीखे। और इसी प्रकार से अन्य वीडियो में हम लोग एक एक चैप्टर करके उसका जो विस्तृत जो महत्वपूर्ण प्रश्न होगा, बस्तुनिष्ठ प्रश्न बनेगा, उसका अध्ययन करेंगे। बस आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, good bye.